तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को स्टार प्लस पर आने वाले सीरियल इमली के नई कास्ट के Real Life Love Partner से मिलवाने वाली हूँ, जो कि शायद ही आप सभी जानते होंगे और जानना चाहती हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर फर्स्ट राजश्री रानी, जो कि सीरियल में अर्पिता का किरदार निभा रही हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनके पति का नाम गौरव मुकेश है। नंबर सेकंड हेतल यादव, जो कि सीरियल में शिवानी का किरदार निभा रही हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनके पति का नाम मालूम नहीं है। नंबर थर्ड हेमंत ढाटे, जो कि सीरियल में मनीष का किरदार निभा रहे हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनके पति का नाम नीता कपूर है। नंबर फोर्थ प्रीत कौर नायक, जो कि सीरियल में रूपाली का किरदार निभा रही हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनके पति का नाम विशाल नायक है। नंबर फिफ्थ सौम्या सारस्वत, जो कि सीरियल में किया का किरदार निभा रही हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनके पति का नाम शुभम जैन है। नंबर सिक्स्थ चत्राली गुप्ते, जो कि सीरियल में देविका का किरदार निभा रही हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनके पति का नाम लोकेश गुप्ते है। नंबर सेवेंथ नीतू पांडे, जो कि सीरियल में नर्मदा का किरदार निभा रही हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनके पति का नाम मालूम नहीं है। नंबर एट्थ करण बोहरा, जो कि सीरियल में अथर्व का किरदार निभा रहे हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनकी पत्नी का नाम बेला बोहरा है। नंबर नाइन्थ अनुराधा सिंह, जो कि सीरियल में दिव्या का किरदार निभा रही हैं और ये रियल लाइफ में सिंगल है। नंबर टेंथ मेघा चक्रवर्ती, जो कि सीरियल में इमली का किरदार निभा रही हैं और इनके बॉयफ्रेंड का नाम साहिल फूल है। नंबर इलेवेंथ सीरत कपूर, जो कि सीरियल में चीनी का किरदार निभा रही हैं और ये रियल लाइफ में सिंगल है। नंबर ट्वेल्थ जोहेब सिद्दीकी, जो कि सीरियल में धैर्य का किरदार निभा रहे हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनकी पत्नी का नाम रूप सिद्दीकी है। नंबर थर्टीन स्वीटू पंजवानी, जो कि सीरियल में गिन्नी का किरदार निभा रही हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो ये रियल लाइफ में सिंगल है। नंबर फोर्टीन जितेंद्र बोहरा, जो कि सीरियल में आकाश का किरदार निभा रहे हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनकी पत्नी का नाम सुमन बोहरा है। नंबर फिफ्टीन ज्योति गोबा, जो कि सीरियल में अनु का किरदार निभा रही हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो इनके पति का नाम मालूम नहीं है। तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।